नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Nishant eAcademy YouTube channel पर स्वागत है। FSSAI assistant re exam date announce हो गया है और हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि FSSAI assistant ReExam का आप कैसे 20 दिन में प्रिपरेशन कर सकते हो। 2022 में जितने सारे एग्ज़ाम्स हो रखे हैं, चाहे वो असिस्टेंट हो, चाहे वो CFS हो, चाहे वो TO हो, इन सभी के अंदर कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए थे, स्पेशली असिस्टेंट एग्ज़ाम चूँकि दोबारा हो रहा है तो असिस्टेंट के अंदर कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, ताकि आप उन टॉपिक्स को सबसे पहले प्रिपेयर कर सकें। इस वीडियो में मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूं, जिसे आप अगर पहले प्रिपेयर करोगे तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि आप बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर सकते हैं बहुत कम समय में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस मंथ हम लोग सिर्फ FSSAI assistant exam को टारगेट करने वाले हैं। तो हम लोग इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं, FSSAI assistant ReExam 2023 का क्या सिलेबस होने वाला है, क्योंकि सिलेबस पिछले साल जैसा ही सेम है, लेकिन हम लोग यहाँ पे, आप बोलोगे सर पिछले वाला ही सेम सिलेबस है तो हम लोग डिस्कस क्या करेंगे। हम लोग यहाँ पे स्पेशली ये डिस्कस करने वाले हैं कि क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है जो 2022 के पेपर में आई थी और जिसे मैक्सिमम बच्चों ने छोड़ा था, और क्या क्या चीज़ें कोर्स के अंदर नहीं थी जो अब इंक्लूड होने वाली हैं हमारे कोर्सेस में। ठीक है, और साथ ही साथ सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखेंगे, 20 दिन में आप कैसे प्रिपेयर कर पाओगे वो चीज़ समझेंगे यहाँ पे। तो स्टार्ट करते हैं वन बाई वन। सबसे पहले हम लोग आते हैं कि पैटर्न समझ लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है पैटर्न भी भूल गए होंगे कि क्या है क्या नहीं। एक बच्चे ने आज सुबह सुबह मैसेज करा कि सर इतना समय हो गया छोड़े हुए, तो याद भी नहीं है कि क्या क्या क्वेश्चन था, किस तरीके के क्वेश्चंस आ रहे थे, कितने मार्क्स का पेपर था। तो 120 क्वेश्चंस आएंगे आपके, हर क्वेश्चन 4 मार्क्स का होगा, नेगेटिव मार्किंग -1 होने वाली है, 3 घंटे का पेपर होगा और 6 सब्जेक्ट यहाँ पे होने वाले हैं। तो 12 चौके 48 यानी 480 मार्क्स का आपका टोटल पेपर होने वाला है यहाँ पे। अब इस पूरे सिलेबस को अगर हम लोग देखें तो 6 सेक्शंस में डिवाइडेड है पूरा सिलेबस आपका, जिसमें जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस होंगे, जनरल एप्टीट्यूड के आपको क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पर बेस्ड आपको 20 क्वेश्चंस मिलेगा, जनरल इंग्लिश पे 10 क्वेश्चंस मिलेगा, जनरल अवेयरनेस पे 20 क्वेश्चन मिलने वाला है, कंप्यूटर लिटरेसी पे 25 क्वेश्चन मिलने वाला है, और फिर FSSAI role function और इनिशिएटिव पे 25 क्वेश्चंस मिलने वाला है। पहले के प्रिपरेशन और अभी के प्रिपरेशन में एक जो सबसे बड़ा अंतर होगा वो ये है कि पहले आपको ये नहीं पता था कि जनरल इंग्लिश में हमें क्या पढ़ना है, तो आप सब कुछ पढ़ रहे थे वहाँ पे। लेकिन आप अभी अगर अच्छे से समझ जाओगे कि 2022 के पेपर में कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो आप 100% गारंटी कि आप जो है वहाँ फोकस करोगे जहाँ आपको करना चाहिए, उन टॉपिक्स को करोगे जो एग्जाम में पूछे गए थे और उन टॉपिक्स को आप टच भी नहीं करोगे जिसका कोई लेना देना नहीं है एग्जाम से। ठीक है, यही कारण है कि मैं आपको ये वीडियो प्रोवाइड करा करके दे रहा हूँ। और सारे टॉपिक्स निकालने में काफ़ी समय लगा क्योंकि एक एक क्वेश्चंस देखना, उसके फिर समझना कि कौन से टॉपिक से आया हुआ है, फिर उसे नोट डाउन करना। ठीक है, इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो Nishant eAcademy Telegram channel पे और Nishant eAcademy WhatsApp group दोनों जगहों पे अवेलेबल होगी। आप दोनों को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ और एक्स्ट्रा अपडेट्स वगैरह सब वहीं पे मिलती रहेंगी। तो ये पूरा सिलेबस है, इससे आने वाला है। जो टॉपिक है वो देख लेते हैं। रीजनिंग के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, तो series, analogy, classification, finding the missing number, mirror and water images, paper cutting and folding, completion of figure, embedded figure, deviation of figure, direction and distance, rotation, coding and decoding, cube and dice, blood relationship. सिर्फ 14 टॉपिक्स हैं जो आपको अच्छे से कवर करने हैं और बहुत ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चन नहीं आया था पेपर में, मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन था, ईजी टू मॉडरेट भी आप कह सकते हो क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत आराम से आप कर सकते हैं। कुछ क्वेश्चंस में सोचने की ज़रूरत है रीजनिंग में, तो रीजनिंग जो है वो ईजी टू मॉडरेट था, तो आपको उसी लेवल का प्रिपरेशन करना है। एसएससी बेस्ड सारे क्वेश्चंस होंगे, तो अगर आप एसएससी की कोई भी बुक से उठा करके अगर आप रीजनिंग प्रैक्टिस करोगे तो बहुत आराम से रीजनिंग क्लियर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट आते हैं हम लोग जनरल इंग्लिश पे। अब जनरल इंग्लिश में हम लोगों ने लास्ट टाइम में बहुत कुछ पढ़ लिया था क्योंकि हमें नहीं पता था कि क्या आने वाला है और क्या नहीं आने वाला। इस बार अगर अच्छे से अगर 2022 के पेपर्स को एनालाइज करोगे तो आपको दिखेगा सिर्फ 4 टॉपिक्स हैं जहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए। एक है फिलर या फिल इन the blanks, जो कि कंप्लीटली ग्रामर पर बेस्ड था, आर्टिकल्स थे, वर्ब का सेक्शन था यहाँ पे। तो फिलर्स आपको करने हैं जो ग्रामर पर बेस्ड होगा। आप डेली बेसिस पे अगर फिलर्स अगर 10-20 प्रैक्टिस करोगे ना तो आराम से आपका हो जाएगा। सिनोनिम्स और एंटोनिम्स पे क्वेश्चन आए हुए थे, 2 क्वेश्चन सिनोनिम पे, 2 क्वेश्चन एंटोनिम्स पे। एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस थे, 3 क्वेश्चंस के अराउंड आया हुआ था, और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चंस थे। तो 10 क्वेश्चंस हैं चूंकि इंग्लिश के, तो आप समझ सकते हो बहुत आराम से ईजिली आप कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, तो यही 4 टॉपिक करना है, एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ना है इंग्लिश में। नेक्स्ट आते हैं हम लोग जनरल अवेयरनेस पे। जनरल अवेयरनेस अगेन जो है, बहुत किसी को लग रहा था कि पता नहीं कहाँ से देगा, क्या देगा क्या नहीं देगा। तो देखो, तो इंडियन हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है। इंडियन हिस्ट्री में एंशियंट, मेडिवल और मॉडर्न तीनों से क्वेश्चंस आए हुए थे। इंडियन ज्योग्राफी से भर के क्वेश्चन पूछा गया था। स्पोर्ट्स से क्वेश्चंस अच्छे खासे आए थे, जिसमें से करंट अफेयर्स बेस्ड भी क्वेश्चन था और स्टैटिक बेस्ड भी क्वेश्चन पूछा गया था। जनरल नॉलेज से भर के क्वेश्चन मिला था, मतलब जनरल नॉलेज अच्छा खासा आया हुआ था। अब जनरल नॉलेज में भी याद रखना, मैंने आर्ट एंड कल्चर स्पेसिफाई यहाँ पे करा हुआ है क्योंकि आर्ट एंड कल्चर से बहुत तरह से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यूनेस्को से क्वेश्चन आया हुआ है और भी बहुत सारे टॉपिक है। तो आर्ट एंड कल्चर अगर अच्छे से करके जाओगे ना तो जनरल नॉलेज का जो मैक्सिमम पार्ट है वो यहीं से लिया गया है।
अब उसके अलावा इंडियन पॉलिटी से I think 2 questions पूछा गया है। हर मतलब जितने भी शिफ्ट हुए हैं उसमें 2 क्वेश्चंस के अराउंड पूछा गया है इंडियन पॉलिटी से। इसके अलावा करंट अफेयर्स में स्पोर्ट्स के क्वेश्चंस हैं, अपॉइंटमेंट से क्वेश्चन है और I think 2-3 topic और है, जैसे नेशनल हो गया, स्कीम का टॉपिक हो गया, तो इन सब से क्वेश्चंस पूछा गया है। इसके बाद जो है करंट अफेयर्स जो है मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल पे प्रोवाइड करवाऊंगा FSSAI oriented, जहाँ पे आप बहुत आराम से ईजिली क्लियर कर सकोगे पेपर को। नेक्स्ट हम आते हैं हम लोग कंप्यूटर लिटरेसी पे। कंप्यूटर लिटरेसी और FSSAI role function and initiative, ये दो टॉपिक ऐसे थे जिन्होंने स्टूडेंट्स का दिमाग ख़राब करा हुआ था, क्योंकि कंप्यूटर लिटरेसी में हम लोग जो समझ रहे थे वो नहीं आया। हमें लगा था कि जो है MS office से क्वेश्चन ज़्यादा होगा, MS office यानी कि MS Word, MS PowerPoint और MS Excel. लेकिन जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया था वो गूगल डॉक्स और ईमेल से क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद डिजिटल सिग्नेचर से। तो यहाँ पे जो मैंने मेंशन करा हुआ है वो ऑर्डर वाइज है कि किससे ज़्यादा क्वेश्चन है, फिर किससे कम, फिर उसके बाद और कम किससे आया है, फिर कम किससे आया है, इस तरीके से। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे, सेकंड नंबर पे गूगल डॉक्स था। तो ये दोनों आपको अच्छे से प्रिपेयर करना। अगर आपको गूगल डॉक्स के ऊपर में एक कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो चाहिए कि आपको गूगल डॉक्स के अंदर क्या पढ़ना है, किस तरीके से गूगल डॉक काम करता है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। ईमेल पे बेस्ड क्वेश्चन आया था, ईमेल से तो भर के क्वेश्चन पूछा गया है और एक से एक क्वेश्चन पूछा गया है। तो अगर आप ये अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे तो बेस्ट है, ठीक है। डिजिटल सिग्नेचर से क्वेश्चन पूछा गया है, MS word से क्वेश्चन पूछा गया है, पावर पॉइंट से क्वेश्चन है, बेसिक कमांड से भी क्वेश्चन है और commonly use social media handles. ये ऑब्वियस है कि अब आपको थोड़ा सा अपडेटेड यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया एप्लीकेशन हैं जिन्होंने अपने आप को अपडेट करा है, तो चांसेस है कि यहाँ से क्वेश्चंस थोड़ा सा इस बार बढ़ कर के मिल सकता है, मतलब थोड़ा अलग वैरायटी का मिल सकता है। नाउ अब आते हैं FSSAI role function and initiative. जो मैंने कोर्सेस अपने लॉन्च करे थे उसमें मैंने ये 4 टॉपिक जो है नहीं करवाए थे जिससे क्वेश्चन आया हुआ था पेपर। तो इस बार के पेपर में हम लोग ये चारों टॉपिक जो है अच्छे से करने वाले हैं। आपको 2 या 3 अक्टूबर तक ये सारे टॉपिक्स आपको आपके कोर्स के अंदर एनरोल मिल जाएगा। जिन्होंने सिंगल या जिन्होंने इंडिविजुअली भी FSSAI role function and initiative की वीडियो क्लासेस को परचेज करा हुआ है ऐप के अंदर, या फिर जिन्होंने कंप्लीट पैकेज लिया हुआ है, उन सभी के कोर्स में FSSAI role function and initiative की जितनी वीडियोस हैं वो आपको अपडेटेड फॉर्म में मिलेगी। एक नया फोल्डर वहाँ पे इंक्लूड होगा जहाँ पे अपडेटेड वीडियो लेक्चर्स के नाम से वो होगा। आपको उसकी वीडियोस ज़रूर देख के जानी है एग्ज़ाम में। और इस पूरे FSSAI role function and initiative के पूरे कोर्स में हम लोग सारे अपडेटेड चीज़ें हैं वो करने वाले हैं। FSSAI initiative कुछ नए लॉन्च हुए हैं उन्हें भी हम लोग देखेंगे, जो टॉपिक हमने छोड़ दिया था उसे भी करेंगे। और इसके अलावा FSSAI role function and initiative 2022 के पेपर में जितने सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे। हालांकि इस पे मैंने यूट्यूब पे वीडियो बना रखी है, लेकिन इसे और एक्सटेंसिव वे में हम लोग कवर करने वाले हैं कोर्स के अंदर, ठीक है। तो FSSAI role function and initiative के अंदर ये सारे टॉपिक्स हैं। एक बार मैं टॉपिक्स रीड कर दे रहा हूँ। Genesis and evolution, FSSAI act 2006, उसी तरीके से है FSSAI amendment act 2005, उससे भी क्वेश्चंस बन सकता है। Role function and structure of FSSAI, overview of system and processes in standards, enforcement, laboratories, ecosystem, imports, third party audit, promoting safe and wholesome food, food fortification. यहाँ तक हम लोगों ने बहुत अच्छे से कवर करा हुआ है कोर्स में, ठीक है। लेकिन कुछ चीज़ें होंगी जो मैं इसमें अपडेट करूंगा, क्योंकि कुछ FSSAI ने नई चीज़ें इंक्लूड करी हैं यहाँ पे। इसके अलावा एडल्टरेशन, FSSAI initiative भी अपडेट होगा, फूड लेबलिंग भी अपडेट होगा। फूड लेबलिंग हालांकि मैंने करवा दिया है पूरी तरह से, लेकिन फिर भी अगर कुछ अपडेट होगा तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। Food safety enforcement machinery of centre and state, ये एक नया चीज़ है जो आपको पढ़ना है। Food authority, audit agency and accreditation से क्वेश्चंस I think दो के आसपास या एक या दो क्वेश्चंस पूछा हुआ है, और थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन था जिसने स्टूडेंट्स का दिमाग खराब करा हुआ है। इसने मेरा भी दिमाग खराब करा था, और बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जब एग्जामिनेशन हॉल से निकल रहे थे, निकलने के बाद जो है मुझे यही क्वेश्चन दिखा करके बार बार कह रहे थे कि आपके ने जो कोर्स प्रोवाइड करा था उससे कुछ नहीं लड़ा, ठीक है। बार बार यही इसी टॉपिक से क्वेश्चंस निकाल करके दिखा रहे थे। तो इस बार हम लोग इसे बहुत अच्छे से कवर करेंगे। इसके बाद जो है कुछ क्वेश्चंस, कुछ मतलब दो क्वेश्चंस के अराउंड आपको डिजीज़ पे बेस्ड मिला था, जो न्यूट्रिएंट बेस्ड डिजीज़ है उनसे क्वेश्चंस पूछा गया था, तो इसे भी हम लोग कवर करने वाले हैं आगे आने वाली क्लासेस में, ठीक है। नेक्स्ट है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में मेंसुरेशन जो है एक नया टॉपिक दिखा था, क्योंकि हमें लग रहा था कि सिर्फ अर्थमेटिक के क्वेश्चंस आएंगे, लेकिन मेंसुरेशन से क्वेश्चंस पूछा गया था। Time and work, percentage, mixture and alligation, square root से क्वेश्चन था, रेशियो एंड प्रोपोर्शन से क्वेश्चन था, प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट से क्वेश्चन पूछा गया था, speed, time and distance, age, partnership business, इसके अलावा जो है decimal and fraction, whole number, simple interest, compound interest. याद रखना क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड से बहुत सिंपल क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसमें बहुत ज़्यादा टिपिकल एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। और अगर आप SSC aspirant हो तो बहुत आराम से, बहुत ईजी वे में आप इन सारे क्वेश्चंस को कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरा सिलेबस है। बाकी अगर आप कोर्सेज वगैरह सब में इंटरेस्टेड हो, आप चाहते हो कि 20-25 दिन में आराम से आपका प्रिपरेशन हो जाए, अगर आपने पहले भी प्रिपेयर करा है तो बहुत अच्छे से आप रिवीजन कर लो। तो कुछ डेडिकेटेड कोर्स है जिसे मैं आगे आने वाले समय में हार्डली जो है 1 वीक टू 10 डेज़ का समय लगेगा, मैं अपने सारे कोर्सेज को अपडेट कर रहा हूँ, तो आप चाहें तो इनरोल वो कर सकते हो। अभी अभी मैंने प्राइसेस वगैरह सभी डिक्रीज़ कर दी हैं, तो आप देख सकते हो। Nishant eAcademy ऐप डाउनलोड कर लेना आप, ठीक है। अगर आप टेस्ट सीरीज़ में इंटरेस्टेड हो, जहाँ पे मैं 2022 के क्वेश्चंस भी ऐड करने वाला हूँ यहाँ पे, तो आप चाहें तो टेस्ट सीरीज़ भी ले सकते हो। इस वीडियो में यही बताना था। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.